Welcome to Carb Academy. Today I solve class 7th mathematics chapter 13 जिसका नाम है विजुअलाइजिंग सॉलिड एंड शेप का Exercise 13.1 को सॉल्व करने जा रहे हैं। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसान है, इसमें बनाने की जरूरत नहीं होता है, बस माइंड लगाने की ज़रूरत होता है। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है identify the nets which can be use to make cubes, cut out copies of the nets and try it. आपको देखो यहाँ पर ट्राई करना है किन किन नेट से क्यूब बनेगा। तो देखो मैं फर्स्ट के लिए एक फिगर लिया हूँ, ठीक है, ये मैंने कॉपी पर ऐसे देखो बनाया हूँ, ठीक है। अब मैंने कट करके लाया हूँ। अब इससे मैं देख रहा हूँ, देखो ऊपर दो है नीचे चार है, एक दो एक दो तीन चार। अब इससे मैं देख रहा हूँ क्यूब्स बनेगा कि नहीं बनेगा। क्यूब्स कैसे बनेगा भाई, देखो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको इधर लेकर जाएंगे, ये हो गया, फिर इसको इधर लाएंगे, अगेन इसको इधर से फोल्ड कर लेंगे, इसको मैंने फोल्ड कर लिया। अब ये पार्ट जो है ना ऊपर वाला, देखो ये पार्ट, ये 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 वाला, अब मैं यदि इसको ऐसे करता हूँ तो एक दूसरे पर क्या कर दे रहा है, यहाँ से ओवरलैप कर दिया। क्या कर दिया, ओवरलैप कर दिया। अब ये जो पार्ट है ये ओवरलैप कर रहा है, देख रहे हो ओवरलैप कर रहा है। जब ओवरलैप करेगा तो समझ जाएंगे कि हमारा एक क्यूब नहीं बनेगा, नहीं बना। चलिए दूसरा के लिए मैं फिगर लिया हूँ, देखो ये वाला, ये फिगर है। अब इसको मैं देखता हूँ, पहले ऐसे मैंने किया, फिर इसको ऐसे, और उसके बाद मैंने ऐसे कर दिया। अब देखो इसको ऊपर और ऊपर से ढक दिया, कहीं ओवरलैप किया नहीं किया। जब ओवरलैप नहीं किया तो फिर क्या बोलेंगे, ये क्यूब बना रहा है। तो ऐसे ही आपको चेक करना है। अब एग्जाम में कैसे चेक करोगे, ऐसे पेज फाड़ करके बना लोगे, बना लोगे और बना करके ऐसे चेक करोगे, लेकिन टाइम ज़्यादा बर्बाद होगा। तो आपको क्या करना होगा, अपने माइंड से इसको देखना है क्यूब्स बनेगा कि नहीं बनेगा, ठीक है। फर्स्ट से नहीं बना, सेकंड से बन गया, थर्ड से भी देखो बन जाएगा। कैसे बनेगा भाई, देखो इक्वल पार्ट्स में, इक्वल पार्ट्स में रहता है ना, समझो कि हंड्रेड परसेंट वो हमारा क्यूब बन ही जाता है। जैसे यहाँ पर देखो इक्वल पार्ट्स था, क्यूब्स बन गया। यहाँ इक्वल पार्ट्स है, ऊपर दो है नीचे चार है, तो नहीं बना। यहाँ इक्वल है तो बन गया। यहाँ भी देखो टू टू का है तो क्यूब्स बन ही जाएगा। इसको देखो मैं करता हूँ फोल्ड करके, यहाँ मैंने बीच में रखा, इसको साइड से, इसको साइड से और इसको साइड से, और इसको ऊपर से ढक दिया, ये भी बन जाएगा। इसे चेक करता हूँ, देखो इसे चेक करूँगा तो इधर ये साइड से, ये साइड से, ये साइड से, ये ऊपर से ले गया और फिर ये बच गया, ऊपर से ले जाएंगे, यानी ओवरलैपिंग कर दिया, तो इससे नहीं बनेगा, समझ रहे हो। इससे देखो बन जाएगा, ये टू टू पार्ट्स में है, देखो इधर टू पार्ट्स, इधर टू पार्ट्स, इधर टू पार्ट्स, इधर टू पार्ट्स, इससे भी हमारा बन जाएगा। तो दो मेथड लगाओ, एक तो फोल्ड करके और इक्वल पार्ट्स, आप जल्दी बनाओगे, ठीक है, बहुत आसान है। तो क्वेश्चन नंबर वन के लिए फर्स्ट नहीं, सेकंड, थर्ड, फोर और सिक्स से क्या हुआ, हमारा बन जा रहा है। लिखेंगे क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या क्या होगा, लिखेंगे cubes Cubes nets are, cubes nets are कौन कौन हुआ, सेकंड से बन रहा है, थर्ड से भी बन गया और फोर्थ से भी बनेगा और सिक्स से बनेगा। इन सबसे क्या बनेगा, हमारा क्यूब्स नेट्स बन जाएगा। चलो अब क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। टू भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, ठीक है। क्या है कि डाइस, डाइस मतलब जो आप लोग लूडो खेलते हो, are cubes with does on each face, opposite face of the dice always have total of the seven dots in them. Here are two nets to make dice cubes. The numbers in, uh, inserted in each square indicate the numbers of dots in that box. देखो यहाँ पर ये बनाया गया है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि insert suitable numbers in the blanks remaining that the number on the opposite face should total to seven. अब देखो यहाँ पर जो फिल इन द ब्लैंक्स है ना, आपको उसको फिल करना है। फिल करने के बाद आपको ये बताना है जब इसको ऐड करेंगे तो क्या होना चाहिए, अपोजिट साइड वो सेवन आना चाहिए टोटल। आप लूडो में देखे होंगे, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। आप लूडो खेलते होंगे तो हमेशा याद रखिएगा, जो लूडो होता है ना, यहाँ पर तो मैं लूडो नहीं रखा हूँ, नहीं तो आपको और अच्छे समझाता। वन और सिक्स, वन के अपोजिट सिक्स होता है और थ्री के अपोजिट फोर होता है और फाइव के अपोजिट टू होता है, याद रखिएगा। क्यों? क्योंकि आप दोनों को ऐड करोगे ना सेवन होना चाहिए, तब आपका सही है। मतलब लूडो का जो गोटी होता है ना, आप देखे होंगे, चेक करना अपने घर होगा तो, ठीक है। वन का अपोजिट सिक्स होता है, मतलब एक साइड वन है तो उस साइड सिक्स होगा, इधर थ्री उधर फोर होगा, इधर फाइव तो उधर टू होगा। और इन तीनों को आप ऐड करोगे, इसको भी ऐड करोगे सेवन, थ्री और four seven, five two seven, seven ही आना चाहिए। तो वहीं आपसे पूछा गया है कि आप यहाँ पर करके दिखाओ, बताओ कि कौन क्या फील करोगे। तो देखो बहुत ही आसान है। अपोजिट क्या होता है भाई, मैंने बोला कि सेवन होना चाहिए। तो देखो ये सिक्स है, सिक्स का अपोजिट यहाँ पर क्या ये होगा, ये अपोजिट है तो यहाँ पर वन हो जाएगा, ठीक है। फाइव का अपोजिट कहाँ पर होगा, फाइव का अपोजिट ठीक इसको एक छोड़ करके ये होगा, फोर का अपोजिट एक छोड़ करके थ्री होगा। देखो मैंने फिल कर दिया। अब ये देखो वन का अपोजिट क्या होगा, वन का अपोजिट हमारा क्या होगा बताओ, वन का अपोजिट हमारा क्या होगा, वन का अपोजिट हमारा ये होगा, एक छोड़ करके ये सिक्स हो जाएगा। टू का अपोजिट क्या होगा, एक छोड़ करके फाइव हो जाएगा। थ्री का अपोजिट एक छोड़ करके फोर हो जाएगा। देखो फिल कर दिया। इन दोनों को ऐड करने पर सेवन होना चाहिए, मैंने कर दिया। अपोजिट समझना है, एक छोड़ करके होता है, ठीक है ना। अब ये नहीं कि टू का अपोजिट सिक्स कर दिए, नहीं, टू का अपोजिट हमारा ये होगा, वन का अपोजिट ये होगा, थ्री का अपोजिट फोर होगा।
समझ में आ गया? कोई डाउट तो नहीं है ना? बहुत आसान है, आप बस ध्यान से बनाओगे तो आसान होगा, ऐसे नहीं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, can this be a net for dice. ये देखो, एक्सप्लेन योर आंसर, आपको इसको इसके बारे में एक्सप्लेन करना है। तो देखो पहले तो एक देखो अच्छे से बनाया है, वन का अपोजिट सिक्स, टू का अपोजिट फाइव और थ्री का अपोजिट फोर। ये आपको पहले से गिवन है, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि जो वन का अपोजिट होगा सिक्स नहीं होगा, वन का अपोजिट फोर होगा, टू का अपोजिट क्या होगा, ये फाइव होना चाहिए, सही है। थ्री का अपोजिट ये सिक्स हो रहा है, मतलब एक गलत बनाया है। ये कभी भी हमारा डाई नहीं बन पाएगा। क्यों? क्योंकि उसके लिए अपोजिट हमारा ऐड करने पर सेवन होना चाहिए। तो यदि मैं वन को फोर के साथ ऐड करता हूँ तो सेवन नहीं आएगा, आएगा नहीं आएगा। टू के इसके साथ ऐड करेंगे तो एट हो जाएगा, थ्री को इसके साथ ऐड करेंगे नाइन हो जाएगा, मतलब ये सूटेबल नहीं हो रहा है। तो मैं क्या करूँगा, लिखूँगा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर में कि no, no this can not, this can not be a net, a net for a die. ये हमारा आंसर, ठीक है। कोई डाउट है नहीं ना? हाँ, यदि आपसे कोई पूछे कि इसका रीजन बताओ तो लिखेंगे बिकॉज। आपको देख के ही पता लग गया कि यदि हम दोनों को ऐड करेंगे अपोजिट साइड को सेवन होना चाहिए, जो कि नहीं हो रहा है। लिखेंगे because one pair, because one pair of opposite, of opposite faces will have, will have क्या है, वन एंड फोर है ना, हाँ, one and, one and four on the them another pair, another pair of opposite, of opposite faces will have, will have three and six, three and six on the them whose total, With total is not equal to equal to 7, ये हमारा आंसर। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 3 भी कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन 4 देखो, क्वेश्चन 4 है, ध्यान से पहले पढ़ो। Here is an incomplete net for making a cube, complete it in at least 2 different ways. Remember that cubes has 6 faces. How many are there in the net here? Give 2 separate diagrams. If you like, you may, you may use a, a square sheet for easy. देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, 2 बनाना है। क्वेश्चन नंबर 4 के लिए 2 आपको बनाना है क्यूब्स और स्क्वायर को यूज करके। कैसे बनाऊंगा, तो मैं क्या करता हूँ ना, क्यूब्स बनाने के लिए मैं इसी से 2 एग्जाम्पल लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर 1 में देखो, ये सेकंड से हो गया था हमारा काम, हो गया था ना, और एक हो गया था 4 से, इन्हीं दोनों को बना दूंगा, काम हमारा हो गया, सिंपल। आइए इसके लिए फर्स्ट बनाता हूँ। सबसे पहले ये हो गया 1 2 3 और ये 4, ये बन गया। सेकंड थोड़ा बड़ा बन गया बॉक्स, इसको थोड़ा छोटा कर लेंगे, ठीक ना। चलो सेकंड बनाता हूँ, ये बन गया, हो गया। 2 आपको बनाना था, मैंने बना दिया। क्वेश्चन नंबर 5 देखो, match nets with, uh, appropriate solids. अब आपको क्या करना है, मैच कराना है, कौन किसका होगा। ये तो बहुत सिंपल है, ये हमारा क्यूब्स है, क्यूब्स किसके लिए होगा, ये हो जाएगा हमारा सेकंड के लिए। क्या हो जाएगा, ये फर्स्ट का सेकंड हो जाएगा, तो बी के लिए हमारा ये हो जाएगा थर्ड। अब इसके लिए क्या होगा, अब सी है, सी के लिए हमारा ये फोर्थ हो बन जाएगा, और ये डी है, इसके लिए हमारा फर्स्ट हो जाएगा। ये हमारा आंसर है। तो आप लोग आराम से मैच कर लोगे, बहुत ही आसान था। इसी के साथ हमारा 3.1 जो था ना कंप्लीट, ए, 13.1 जो था ना कंप्लीट होता है। कोई डाउट कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। ये सब बहुत आसान होता है, आपके एग्जाम में बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। बहुत आसान है, बस एक बार अच्छे से समझ जाएंगे तो सारे क्वेश्चन कर सकते हैं, और बहुत आसान है, एग्जाम में बहुत कम पूछे जाएंगे। Thank you so much.